This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
Hello everyone, welcome back to Gateway Solutions. आज इस वीडियो में हम बिना किसी थर्ड पार्टी टूल को यूज़ करते हुए अनसपोर्टेड पीसी में windows 10 से windows 11 upgrade करने का बहुत ही आसान तरीका लेके आए हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। यदि आपका पीसी मैसेज दे रहा है आपका पीसी windows 11 के सिस्टम रिक्वायरमेंट्स को पूरा नहीं करता है, तो आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने ब्राउज़र को ओपन कीजिए और वहाँ से आप windows 11 की ISO file search करें और फिर आपने यहाँ डाउनलोड windows 11 पर क्लिक करना है। फिर आपको ये इंटरफेस खोलेगा और यहाँ पर आपने डाउनलोड पर क्लिक कर लेना है और Windows 11 multi edition ISO पर क्लिक कर दें। अब आपके लिए ये डाउनलोड शुरू होगा। ISO file download होने की तक वेट करें क्योंकि इस स्टेप में हमें वेट करना होगा। फिर आपको जाना होगा अपने this PC के ऑप्शन पर। यहाँ पर आप अपने this PC option को खोल लें और अपनी लोकल डिस्क सी में एक नया फोल्डर बना लें और इस फोल्डर का नाम बदल कर रख दीजिए windows 11। ओके, अब हम अपने डाउनलोड फोल्डर में जाएंगे और जो हमने ISO file download की है उसे सिलेक्ट करेंगे और फिर हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आपने माउंट पर क्लिक कर लेना है। अब आपने यहाँ इसे ओपन कर लेना है और इसे कॉपी कर लें। अब आप फिर से this PC पर जाएं और जो आपने windows 11 का फोल्डर क्रिएट किया था उसे ओपन कर लें। अब आपने जो फाइल्स कॉपी की हैं उन्हें यहाँ टाइप कर लें। अब हम CMD type करेंगे सर्च के अंदर और इसे run as a administrator select करते हुए रन कर लें। अब आपने जो ये कमांड मैं टाइप कर रहा हूँ सेम कमांड टाइप करें और उसके बाद आपका डाउनलोड रेडी होना स्टार्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ पर windows 11 इंस्टॉल कर सकते हैं, बट ये आपको Windows server show कर रहा है। अब आपने नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और अब आपकी Windows installation ready हो रही है। ओके, तो हमें यहाँ पर वेट करना होगा। उसके बाद आपका पीसी रीस्टार्ट हो जाएगा और जब आपकी विंडोज रीस्टार्ट होगी तो आपकी windows 11 में अपग्रेड हो चुकी होगी। तो फ्रेंड्स, ये थी प्रोसेस कि आपने किस तरह से अपने पीसी पर windows 11 डाउनलोड करके इंस्टॉल करनी है। तो आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और अगर वीडियो बढ़िया लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और जो व्यूअर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye, जय हिंद, वंदे मातरम।